गाइस एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, broadcast audience research council, BARC. BARC के बारे में गाइस हम लोग डिस्कस करेंगे। सो, इस टॉपिक में BARC से रिलेटेड पूरी अंडरस्टैंडिंग आपको बिल्टअप हो जाएगी। विकिपीडिया में BARC से रिलेटेड आपको कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो मिल जाएगी, तो उसी के थ्रू हम लोग चीजों को डिस्कस कर रहे हैं अभी। फिर मैं आपको अलग से कुछ और इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराऊंगा। तो इसका फुल फॉर्म BARC का ये ध्यान रखिए। अभी इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले सिंपल सी चीज मैं आपको समझाता हूं कि BARC किसके लिए काम करती है, मतलब क्या है ये BARC का एग्जैक्ट काम। तो देखो गाइस, ये एक प्रकार की कंपनी है, ठीक है, ये एक, ये एक जॉइंट इंडस्ट्री बॉडी है, कंपनी है आप मान के चलो सिंपल शब्दों में। इस कंपनी का काम क्या होता है, ये चेक करना कि टेलीविजन पे जो व्यूअर्स हैं, ऑडियंस है, वो किस कंटेंट पे कितना समय व्यतीत कर रही है। इससे मदद मिलती है कंटेंट मेकर्स को, यानी कि ब्रॉडकास्टर्स को। इससे मदद मिलती है एडवर्टीजर्स को, जो एडवर्टीजमेंट करते हैं, एडवर्टाइज करते हैं, राइट, अपने प्रोडक्ट्स की। तो उनको पता लगता है कि जो व्यूअर्स हैं वो कितनी देर तक एड्स पर रोक रहा है, जिससे कि वो उस उनके व्यूअर्स के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग, उनकी डिमांड के अकॉर्डिंग एडवर्टीजमेंट बनाए कि ऑडियंस को कैसे अट्रैक्ट करना है, उसका डेटा मिल सके ब्रॉडकास्टर्स को, एडवर्टाइजर्स को। Getting my point? तो BARC का ये काम है। तो BARC बेसिकली डेटा एनालिटिक्स पर काम करती है। ये क्या करती है, टेलीविजन में व्यूअर्स का जो इंटरेस्ट है उसके डेटा को कलेक्ट करती है और व्यूअर्स के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग अलग-अलग कंटेंट्स को रैंक देती है, रेटिंग देती है, राइट। तो ये BARC का काम है। तो सिंपल तरीके से आपको समझ में आ गया BARC क्या करती है, टेलीविजन पर व्यूअर्स के इंटरेस्ट को एनालाइज करने का इसका काम होता है। That's it, that should be your understanding in this particular topic. So BARC, broadcast audience research council, ये क्या है? ये एक जॉइंट इंडस्ट्री बॉडी है जिसका गठन जो है वो किसके द्वारा किया गया था, ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा जो कि इंडियन ब्रॉडकास्टर्स को, एडवर्टाइजर्स को, एडवर्टाइजिंग एंड मीडिया एजेंसीज इनको रिप्रेजेंट करते हैं। और ये दुनिया की सबसे बड़ी television measurement science industry body है, याद रखिएगा। ये उपयोग करती है ऑडियो वाटरमार्क टेक्नोलॉजी का, व्यूअरशिप जो है टीवी चैनल के, राइट, उनको मेजर करने के पर्पस के लिए। तो याद रखना कि BARC जो है उसका मेजरमेंट टूल जो है वो क्या है, तो ऑडियो वाटरमार्क टेक्नोलॉजी। इसी ऑडियो वाटरमार्क टेक्नोलॉजी के माध्यम से ये चेक करती है कि व्यूअर जो है वो कितना ज्यादा एक कंटेंट पर इंटरेस्ट ले रहे हैं। वाटरमार्क आप समझते हो, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स आपका एक टॉपिक है Civil Services के अंदर जीएस पेपर थ्री में, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। तो इसी में ही वाटरमार्क, कॉपीराइट, ये सब ऐसी चीज आपको मिलेंगी। अब वाटरमार्क का मतलब क्या है, तो वाटरमार्क और स्पेशली ऑडियो वाटरमार्क का मतलब क्या है, तो ये सिग्नल में अटैच कर दिया जाता है। ऑडियो वाटरमार्क बेसिकली एक कंटेंट और एक सिग्नल में अटैच कर दिया जाता है, जिस, जिसकी मदद से, जिस वाटरमार्क की मदद से पता लगता है कि एक ऑडियंस जो है वो एक पर्टिकुलर कंटेंट पर कितना समय व्यतीत कर रहा है। तो ये ट्रैक करने के पर्पस के लिए होता है। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं यूट्यूब का एक सिंपल सा एग्जांपल लेता हूं जिससे आप आसानी से चीजों को समझ पाएंगे। जैसे कि यूट्यूब पर एक वीडियो आपने डाला, आपने अपलोड किया ओरिजिनल वीडियो, राइट, शूट करके आपने अपलोड कर दिया। किसी और व्यक्ति ने अगर वो सेम वीडियो री अपलोड कर दिया ना अपने चैनल पे, आप, आप, आपका वीडियो डाउनलोड करके उसने अपने चैनल पर री अपलोड कर दिया, तो यूट्यूब का एक सिस्टम है, एनालिटिकल सिस्टम, ये क्या चेक करता है कि जितने भी ऐसे कॉपी कंटेंट होते हैं कि एक चैनल पर पहले डल गए हैं, पहले डल गए मतलब पहले उससे डाल दिया, मतलब कि वो ओनर हो गया, उसका कॉपी अगर कोई कर रहा है, एज इट इज कंटेंट कहीं पर कर रहा है, तो वो ट्रैक करके तुरंत जो है वो जो ओनर होता है, ओरिजिनल ओनर होता है, उसको भी बताती है, उसके पास भी तुरंत एक मैसेज जाता है कि आपका जो वीडियो है वो कॉपी हुआ है और किसने कॉपी किया उसके बारे में उसकी डिटेल चली जाती है, उसके चैनल की डिटेल, और इवन जिस व्यक्ति ने रीअपलोड किया है उसके पास भी एक मैसेज आ जाता है ये कहते हुए कि आपके ऊपर जो है आपको वार्निंग दी जा रही है कॉपीराइट की, और इस पर्टिकुलर वीडियो पर आपको, अ, वो नहीं मिलेगा, कमर्शियल नहीं हो पाएगा, मोनेटाइज नहीं हो पाएगा, मतलब इस पर आप कमा नहीं पाओगे। और अगर ओनर चाहे तो वो आपका वीडियो जो है वो डिलीट कर सकता है, तो ओनर के डिलीट करने से पहले आप डिलीट कर दो, क्योंकि ओनर ने अगर आपके ऊपर कॉपीराइट स्ट्राइक करी तो आपका चैनल डिलीट होने के खतरे में हो जाता है। तो ये बेसिकली कुछ टूल्स हैं ऑडियो वाटरमार्क, जो कि आइडेंटिफाई करते हैं, अ, कंटेंट को कि कहां पर कंटेंट किस टाइप का चल रहा है। और इसी ऑडियो वाटरमार्क की मदद से, इसी टेक्नोलॉजी की मदद से BARC जो है मेजर करती है ऑडियंस, अ, ऑडियंस के इंटरेस्ट को, कि ऑडियंस का इंटरेस्ट कहां पर ज्यादा है, किस टाइप के कंटेंट ऑडियंस देखना पसंद कर रही है, किस टाइप के एडवर्टीजमेंट में ऑडियंस अट्रैक्ट हो रही है। और इसी डेटा के रेटिंग्स की मदद से काफी सारी एडवर्टाइजिंग एजेंसीज होती हैं, ब्रॉडकास्टर्स होते हैं, वो प्रोग्राम बनाते हैं, पब्लिश करते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली जो प्रोग्राम चल रहा है उसको पब्लिश करने में ऑडियंस का ज्यादा फायदा, अ, इनका ब्रॉडकास्टर्स का ज्यादा फायदा है, जिसको ऑडियंस ज्यादा पसंद कर रही है जिस टाइप के प्रोग्राम को। तो ये मेजर करते हैं time shifted viewing and simulcast also, मतलब कि जैसे कई बार होता है ना कि टीवी देख रहे हैं, एडवर्टाइजमेंट आ गया, तुरंत लोग बाग जो है वो प्रोग्राम चेंज कर देते हैं, तो उस चीज को टाइम शिफ्ट को भी जो है वो चेक किया जाता है। और ये कंपनी बनाई गई थी 2010 में और ये कंपनी मुंबई इंडिया में है। ये एनालाइज करती है व्यूअरशिप की हैबिट को, 210 मिलियन टीवी हाउस होल्ड से भी ज्यादा या फिर 892 मिलियन टीवी व्यूअर से भी ज्यादा व्यूअर्स की हैबिट्स को ये चेक करती है। तो ये चीजें हैं इसके अंदर, राइट, जिसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। और अब बताओ आप जरा मुझे कि ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल के अभी करंट चेयरमैन का नाम, इनके चेयरमैन कौन है, आप बताएंगे मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर। तो ये चीज हमने समझी BARC के बारे में, और examination पॉइंट ऑफ व्यू से आपको क्या-क्या चीजें याद रखनी है मैं एक बार रिपीट करा देता हूं। तो ये एक इंडस्ट्रियल बॉडी है जो कि ज्वाइंटली ओन की गई है एडवर्टीजर्स के द्वारा, एड एजेंसीज के द्वारा, ब्रॉडकास्टिंग कंपनीज के द्वारा, जो कि रिप्रेजेंट करते हैं इंडियन सोसाइटी ऑफ एडवर्टाइजर्स को, इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन को, advertising agency association of India को, AAAI को। और ये क्रिएट हुई थी 2010 में और इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री ने नोटिफाई किया policy guidelines for television rating agency India के अंदर 10 जनवरी 2014 को, और BARC को पंद्रह जुलाई, अ, अ, सॉरी, अ, जुलाई 2015 को BARC को रजिस्टर करा दिया गया इन्हीं गाइडलाइंस के तहत, राइट, कि जिससे कि BARC जो है वो टेलीविजन रेटिंग जो है वो दे सकती है। और BARC का टॉपिक अभी न्यूज में इसलिए आया था क्योंकि रेटिंग जो BARC की है न्यूज चैनल के लिए, बताया जा रहा था कि उसको अभी सस्पेंड जो है वो कर दिया गया था, क्योंकि मुंबई पुलिस ने जो है वो एक रैकेट फाइंड आउट किया था जिसमें पता लगा था कि कुछ प्राइवेट टीवी चैनल्स हैं, अ, जो कि इसकी रेटिंग को जो है वो हैम्पर कर रहे हैं, खराब कर रहे हैं, राइट, इसकी रेटिंग को। तो कुछ समय पहले ऐसा, ऐसी न्यूज़ जो है वो जब सामने आई थी, पुलिस ने एक इन्वेस्टिगेशन करी थी, तो उसके बाद न्यूज़ न्यूज़ चैनल्स की जो रेटिंग जो थी उसको सस्पेंड कर दिया गया था, राइट। और अभी फिर से इसकी रेटिंग जो है वो रिज्यूम की जाएगी। Organisation revise its procedure and protocol, तो जैसी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो अपनी प्रोसीजर और प्रोटोकॉल को रिवाइज करेगी, चेंज करेगी, राइट, तो उसके बाद जो है वो न्यूज चैनल की जो रेटिंग है BARC की वो रिज्यूम हो जाएगी। तो इसको लेकर BARC का टॉपिक था सिंपल सा, जिसके बारे में एक आपको जानकारी, एक अच्छा आइडिया होना चाहिए। That's it.